हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका विजुअल आर्ट्स विद विनी में। आज मैं आपके लिए वही हमारा पुराना वाला जो सीरीज़ चल रही थी हमारी printing की, उसका दूसरा भाग लेके आई हूँ। लेकिन उससे पहले मैं आपको सॉरी कहना चाहूँगी कि हाँ, बहुत लेट लेट ये वाला वीडियो मैं डाल पा रही हूँ, लेकिन फिर भी आप लोगों ने रिलीफ समतल सतह हम लोग पढ़ चुके हैं, ग्राफिक्स का इंट्रोडक्शन पढ़ चुके हैं और आज हम इंटैग्लियो देखेंगे। दोस्तों ये बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है, मतलब मैं कहूँगी कि तीनों प्रोसेस में भी ये सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है और इसको समझने में थोड़ी सी कठिनाई भी आती है, शायद इसलिए भी ये इम्पॉर्टेंट है। तो कन्फ्यूजन कुछ नहीं करना है, जिस तरह से हमने रिलीफ प्रोसेस अभी तक हमारा क्लियर कर चुका है, हम इंटैग्लियो भी अपने माइंड में बिल्कुल क्लियर कर लेंगे। लेकिन उससे पहले मैं ये कहना चाहूँगी कि हमारा उद्देश्य इसको समझना है, ना कि हमें रटना। हमें उसके प्रोसेस समझ आ जाएंगे तो हम बिल्कुल कोई से भी क्वेश्चन आएंगे हम उसके सॉल्व कर सकेंगे। इसलिए आप ये उद्देश्य मत रखिए बिल्कुल भी कि हमें क्वेश्चंस ऐसे आएंगे कि कैसे आएंगे। अगर आपने पढ़ा हुआ होगा तो आप कैसे भी क्वेश्चंस के आंसर सही से दे सकेंगे। ठीक है दोस्तों, तो शुरू करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार देख रहे हैं ये वाला वीडियो तो प्लीज़ इससे पहले की वीडियो ग्राफिक का इंट्रोडक्शन पार्ट और relief printing जो हम देख चुके हैं वो ज़रूर देखें। उसकी लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। एंड साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन भी प्रेस कीजिए ताकि आने वाले जो वीडियोज़ हैं और जो अदर वीडियोज़ भी हैं उसके नोटिफिकेशन आपको मेरे मिल सके। तो दोस्तों अब हम समतल सतह को शुरू करने जा रहे हैं। तो एक बार ये रिवीजन कर लेते हैं कि हम लोगों ने पहले उस पर क्या बोला था कि जो हिस्ट्री में printing को थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, हमारा relief method, intaglio method and planography method. ठीक है, ये हम देख चुके हैं। हम लोग रिलीफ में, दोस्तों रिलीफ में हम लोग क्या चीज़ देख चुके हैं वो मैं आपको एक बार ये बताना चाहूँगी कि हमको रिलीफ में क्या करना होता है। सबसे पहले हम उसको रेखांकन करते हैं। कोई भी चीज़ हो, मीन्स कोई भी प्रोसेस हो, उसमें ये चीज़ कॉमन है। एक बार उसको रिवाइज कर लीजिए। हम उसको रेखांकन करेंगे, मीन्स इसका ड्राइंग करेंगे, किसी पे भी मतलब वुड पे करें, लीनो पे करें, वो हमारे ऊपर है, लेकिन हम पहले उसको ड्राइंग करेंगे, फिर हम उसको एनग्रेव करेंगे, उत्कीर्ण करेंगे। वो जिस टूल से करें वो मेथड्स पे डिपेंड करेगा, उसको हम एनग्रेव करेंगे। लेकिन हम एनग्रेव, ठीक है, हम उसको एनग्रेव करेंगे, फिर हम इंकिंग करेंगे। लेकिन इंकिंग, इंक हम कहाँ लगाएंगे? इंक हम उभरे हुए सतह पे लगाएंगे, क्योंकि ये रिलीफ की मेथड है। तो हम उभरे हुए सतह पे इंक लगाएंगे और फिर हम जो printing का प्रोसेस हमने बताया था उस प्रकार से हम पेपर रख के और उसको प्रेस करके उसकी printing ले लेंगे। तो ये चीज़ जो थी हमारी रिलीफ प्रोसेस की थी और I hope आपको ये सब क्लियर हो चुका होगा। ये मैंने इसलिए आपको बताया दोस्तों ताकि अब हम जो इंटैग्लियो देखने जा रहे हैं वो आपको बहुत अच्छे तरीके से क्लियर हो जाए। ठीक है, इसलिए तो ये हमारा रिलीफ था। अब अगर हम उसमें डिफरेंस समझेंगे इंटैग्लियो और रिलीफ में तो हमें इंटैग्लियो बहुत अच्छे से समझ आएगा। तो अब हमारा उभार ये गलती से लिख दिया है, समतल सतह प्रणाली इंटैग्लियो मेथड है। तो इसमें क्या है आइए देखते हैं। यह छापा प्रणाली उभार सतह प्रणाली की उल्टी प्रक्रिया है। इसमें उकेरी गई आकृति की गहराई में रंग भरकर छापा लिया जाता है, उसे अंतः सतह प्रणाली कहते हैं। इसमें धातु की प्लेट, जस्ता, तांबा, स्टील पर आकृति को उकेरा जाता है। दोस्तों मैं पहले बता चुकी हूँ, मटेरियल भी बताया है, वुड लिनो पे, वुड कट, लिनो कट पे हम लोग कैसे relief printing लेते हैं, वो हमारा सब क्लियर है। अब हमें क्या करना है, कुछ नहीं करना। relief printing से उल्टी चीज़ हो जाएगी। अरे भाई, जैसे मैंने कहा था तीन तरह के सरफेस होते हैं, उभरा हुआ सतह होता है, नीचे हुआ सतह होता है और प्लेन होता है। अब अगर मान लीजिए कि हमने जो चीज़ को काटा है, एनग्रेव किया है, अगर हम ऊपर ऊपर सतह पे इंक लगा रहे हैं तो प्रिंट आ गई, पर उसका उल्टा भी तो हो सकता है। जो सतह एनग्रेव्ड है हमने उस पर अगर इंक लगाई है तो किस तरह का होगा। तो इसी कारण जो है ये दूसरी प्रणाली बनी है जो है समतल सतह प्रणाली, इंटैग्लियो बोलते हैं जिसे। इसमें हम कुछ नहीं करेंगे, इसमें हम जो इंक हम रिलीफ में उभरे हुए सतह पे लगाते हैं, इसी में हम लोग समतल सतह जो नीचे वाला सतह रहेगा उस पर इंक लगाएंगे। लेकिन जो मटेरियल है मोस्टली यहाँ पे मेटल की जो जिंक कॉपर की प्लेट्स हैं इसको काम में लिया जाता है। एंड उसका प्रोसेस अलग अलग है दोस्तों, क्योंकि देखिए ये बहुत इजी सा था जो आप लोगों ने शायद एज्यूम भी कर लिया कि हमें कुछ नहीं करना, ऊपर सतह पे ही वो लगाना है, लेकिन वो प्रोसेस के हमें अंदर के सतह पे इंक लगानी है वो इतनी ईजी भी नहीं होगी। आप खुद सोच के देखें, करके देखें, तो उसके लिए हमें अलग अलग प्रोसेस की ज़रूरत होती है। तो ये थी हमारी इंटैग्लियो। अब हम इसका थोड़ा सा हिस्ट्री देखते हैं। जर्मन में intaglio प्रिंट मेकिंग लकड़ी के प्रिंट के बाद अच्छी तरह से उभरा। सबसे शुरुआती ज्ञात उदाहरण जर्मनी में बनाए गए ताश के पत्तों के खेल खेलने के लिए अवांछित नई नई अवांछित डिज़ाइन है। Drypoint टेक्निक का उपयोग करते हुए संभवतः 1430 के दशक के अंत में, ठीक है। कॉपर उत्कीर्ण तकनीक का फ़ायदा उठाने के लिए मॉर्टिन शिकागर, नाम याद रखिएगा, सबसे शुरुआती ज्ञात कलाकारों में से एक थे और एल्बर्ट ड्यूरर सबसे प्रसिद्ध इंटैग्लियो कलाकारों में से एक थे। दोस्तों ये चीज़ें हम इसलिए बताते हैं कि कभी कुछ चीज़ आ गई कि ये कॉपर engraving किसने किया है, तो हमें दिमाग में होगा कि हाँ कॉपर engraving में काम इस आर्टिस्ट ने किया है, तो ये आर्टिस्ट, ये हमारा आंसर हो सकता है। इसलिए हम लोग ये सब चीज़ें भी पढ़ते हैं, तो इनका नाम याद रखिएगा आप। 19वीं शताब्दी में विनिज प्रिंटर कॉरल क्लिक ने एक संयुक्त इंटैग्लियो और फोटोग्राफिक प्रक्रिया शुरू की थी, ठीक है।
1914 और 1950 के दशक में इटालियन सिक्योरिटी प्रिंटर गुआल्टी गियोरी ने पहली बार six colour intaglio printing press विकसित करी। मीन्स वो कलर सिक्स कलर्स में होता था। उच्च प्रौद्योगिकी के युग में intaglio printing को लाया, जिसे बैंक नोट्स प्रिंट करने के लिए डिज़ाइन किया गया। बैंक के जो नोट्स होते हैं उसको प्रिंट करने के लिए डिज़ाइन किया गया था। ये इस समय से ये चीज़ शुरू हो गई थी। intaglio printing से हम बैंक के नोट्स और ये सब भी प्रिंट करने आ, करने को यूज़ में लाते थे। अब कुछ प्रसिद्ध कलाकार जो हम वेस्टर्न आर्ट में पढ़ते हैं, वो लोगों ने पेंटर हैं, आर्टिस्ट हैं, लेकिन उन लोगों ने printing में भी काम किया है। तो ये सब नाम जो जिनने इंटैग्लियो में किया है, मैं रिलीफ में रिलीफ के आर्टिस्ट बता चुकी हूँ, और ये इंटैग्लियो में जिनका मेन काम है तो विलियम ब्लैक हैं, Albert Durer, Rembrandt, Cheryl Annie Lawrence, Helens Frank, Pablo Picasso, इनने इंटैग्लियो में भी अपना बहुत ही सुंदर सुंदर कार्य किया है। आपको जब भी कुछ समय मिले तो आप ज़रूर देखिएगा। अब ज़्यादा कुछ नहीं, हम टाइम वेस्ट करके इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों ये बहुत आसान चीज़ है, इसकी एक इन जनरल प्रोसेस बता रही हूँ। सबसे पहले क्या होगा कि कोई भी इंक प्लेट ली हमने, कोई भी प्लेट ली, हम उसको फर्स्ट सर्वप्रथम अवसादों को एक printing प्लेट में उकेर लेंगे या उत्कीर्ण किया जाएगा। तो देखिए इस प्रकार से उभरी हुई चीज़ ऐसी हो जाएगी और जो एनग्रेव्ड है वो नीचे वाली चीज़ हो जाएगी। ये आप समझ रहे हैं पहली फ़ोटो में। आ, फिर हम देखते हैं इसको क्या है। ये देखिए, ये दिख रहा है आपको, ये वाला, आ, ये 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 उभरी हुई सतह है और देख सॉरी, हाँ, ये इसकी उभरी हुई सतह है और जो ये वाली है ये समतल सतह है, ठीक है। फिर प्लेट को स्याही से ढक देंगे तो ये ब्लैक वाली जो पूरी स्याही है ये हमारी प्लेट में ऊपर ढक गई। तो क्या हुआ कि अंदर वाले हिस्से में भी स्याही है और ऊपर वाले हिस्से में भी स्याही है। तो ये हमने पूरी जो ब्लैक ब्लैक है इस तरह से इस इंक को ढक दिया है। अब आगे देखते हैं क्या होता है। फिर स्याही को प्लेट की सतह से मिटा दिया जाता है, लेकिन खांचे में स्याही रहती है। फिर हम एक किसी भी चीज़ से उसको मिटा देते हैं और जो खांचे हैं उसके अंदर ब्लैक ब्लैक की आपको स्याही दिख रही है, ये स्याही रहती है। अब कागज़ को प्लेट पर रखा जाता है, सॉरी, कागज़ को प्लेट पर रखा जाता है और संकुचित किया जाता है, जिससे कि एक भारी रोलर द्वारा कि ज़्यादा ये येलो कलर का आपको दिख रहा है इसमें ये जो है ये आपका कागज़ है येलो कलर का, तो इसको हमने इसमें रख दिया और हमने आ, उसके ऊपर जो भी जिससे भी प्रेस से भी हम करते हैं वो हमने प्रेस कर दिया। तो आ, फिर क्या किया हमने, फिर हमने उस पेपर को हटा लिया, तो जो अंदर की स्याही लगी थी वो हमारे पेपर में इस प्रकार से प्रिंट हो गई। तो हमारा ये एक इन जनरल प्रोसेस जो है वो होता है इंटैग्लियो का। अब हम अलग अलग चीज़ें देखते हैं कि इसमें कितने प्रोसेस होते हैं। तो देखिए, रेखा चित्र उत्कीर्णन, लाइन engraving जिसे कहते हैं, अम्लांकन, नक्काशी जो भी होती है वो लाइन Etching कहते हैं जिसको, Aquatint, Mezotint, Drypoint, ये जो है मुख्य तकनीक है। इसको हमको समझना है, इसका अलग अलग प्रोसेस समझना है, बहुत आसान है। सबसे पहले हम लाइन engraving को समझते हैं, तो एक हम थोड़ा सा टाइम लेंगे समझने में और उसको फिर बाद में बहुत कम समय लगेगा, ठीक है। तो ये प्रिंट बनाने की एक विधि पर लागू होता है और प्रिंट इतना बनाया जाता है, ठीक है, जितना होता है, जिसमें डिज़ाइन को सीधे धातु की सतह की प्लेट में काट दिया जाता है, ठीक है, धातु की सतह जो रहती है उसमें काट दिया जाता है। सामान्य प्रतिमान में उत्कीर्ण शब्द आमतौर पर रेखा उत्कीर्ण को संदर्भित करता है, मतलब जो engraving हम बोलते हैं वो आमतौर पर रेखा उत्कीर्ण ही होता है, लेकिन इसका उपयोग जेनेरिक शब्द के रूप में भी किया जाता है, जो विभिन्न प्रकार के प्रिंट मेकिंग क्रियाओं को कवर करता है। लाइन उत्कीर्ण एक धातु के साथ एक चिकनी धातु की प्लेट में डिज़ाइन को काटता है, जिसे ब्यूरिन कहा जाता है। अध्ययन से रेखिक है। हालांकि छायांकन और टोन समांतर स्ट्रोक जो हैचिंग होती है, क्रॉस हैचिंग होती है, या विभिन्न डॉट्स और फ्लिक्स होते हैं, ये सब बनावट द्वारा सुझाए जा सकते हैं। तो दोस्तों ये इस इन जनरल मैं यही चीज़ बोलती हूँ कि इसमें क्या है ये कि मेटल की प्लेट लेंगे, उसको हम एनग्रेव, हम डायरेक्ट भी रेखांकन कर सकते हैं विद द हेल्प ऑफ कुछ जो हमारे वो ट्रेस करने वाला होता है वो भी हम कर सकते हैं, और फिर हमको किसी भी उससे हम उसको एनग्रेव करेंगे। तो जो हैचिंग हैचिंग जो हम क्रॉस हैचिंग हैचिंग जो प्रोसेस करते हैं उस तरह का इफेक्ट इसमें हमको दिखता है। तो ये जो चीज़ें हैं ये लाइन engraving है। अब हम इसकी एक प्रोसेस समझते हैं और ये प्रोसेस आपको ऐसे समझ लेना है क्योंकि ये सबके साथ आएगा, इसलिए आप इसको बहुत अच्छे तरीके से समझ लें, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, देखिए ये इस तरह की प्लेट दिख रही है आपको, आ, वो प्लेट हम लेंगे, आ, वो कॉपर की हो, जिंक की हो, स्टील की हो, उसको हम अच्छे से साफ़ कर लेंगे सबसे पहले, ठीक है। फिर हम उसके किनारों को घीस लेंगे, मतलब किनारों जो तिकोनी रहती है ना दोस्तों, उसको तिकोना नहीं रखेंगे। क्यों नहीं रखेंगे? क्योंकि जब हम उसको प्रेस में डालते हैं printing के टाइम पे, तो अगर वो किनारे रहेंगे तो किनारे से पेपर फट जाता है, इसलिए हम किनारों को भी साथ में घीस के उसको माउल्ड कर लेंगे, ठीक है। प्लेट की जो मोटाई होती है वो अप्रॉक्स 16 से 18 गेज में होती है, ठीक है। तो ये हमने इतनी तरीके से उसको प्लेट तैयार किया। अब हम क्या करते हैं, तो हम अब उस प्लेट पे एक पेस्ट लगाते हैं सबसे पहले, है ना। अब वो पेस्ट क्या होता है, तो वो पेस्ट मतलब बोलोगे आपके कौन सा पेस्ट लगाते हैं, तो वो पेस्ट होता है उसमें मोम, हम जो वैक्स होता है, डामर और अलकतरा, एस्फाल्ट और पिच, हम इन तीनों चीज़ों को मिला के एक पेस्ट तैयार करते हैं, वो ब्लैक पेस्ट होता है, ठीक है। तो हम उस प्लेट को इस, उस प्लेट में जो भी प्लेट है उस पर हम इस तरह से जो दिख रहा है आपको पूरा ब्लैक करके हमने उसको प्लेट को तैयार कर दिया, यहाँ तक हमने कर दिया। अब हम क्या करेंगे, हम अब उसको हीट करेंगे। हीट करेंगे मतलब हल्का सा किसी से भी हम, चाहे वो ऐसा आग से या किसी से भी हम उस प्लेट को हीट करेंगे। तो हीट करने के बाद क्या होगा, वो हल्का सा अपने तरीके से आ, डिस्टर्ब हो जाएगा, मतलब जो जिस तरह से वो गाढ़ा गाढ़ा लगा रहता है ना, वो थोड़ा सा स्मूथ हो जाएगा। स्मूथ हो जाएगा तो हम उसको रोलर से पूरा फ्लैट कर देते हैं, पूरा उसको फैला देंगे, है ना। लेकिन याद रखिएगा, जैसे कि रिलीफ में इंटैग्लियो यूज़ किया है वो हार्ड रोलर होता है, और हम जो अभी इंटैग्लियो में यूज़ कर रहे हैं वो थोड़ा मुलायम होता है, तो हम मुलायम रोलर से उसको फैला देंगे। उसके बाद क्या करेंगे हम, अब वो प्लेट पे एक तरह से अब आप खुद ही देखिए कि हमारी पेस्ट लगी हुई है। अब हम किसी भी चीज़ से उस पर ड्राइंग करेंगे, है ना। ड्राइंग हम किसी भी तकनीक से करें, हम डायरेक्ट करें, हम ट्रेस करें, जो भी करें, हम वो हमारे ऊपर है, हम उसको इस प्रकार से ड्राइंग करेंगे, ठीक है। इतना काम हो गया। अब हम क्या लेंगे, ड्राइंग हमने कर लिया उस पर पेस्ट पे, अब हम उसको ब्यूरिन ब्यूरिन की मदद से, ब्यूरिन ये टूल आपको दिख रहा है, उसकी मदद से हम उस पर जो भी जहाँ जहाँ ड्राइंग किया है हम उसको एनग्रेव कर देंगे, ठीक है। सुई से हम उसको लाइनें ये बना देंगे। अब क्या करेंगे हम, आ, सतह में से वो काला पेस्ट को पूरी तरह से हम साफ कर देंगे। अब जो हमने वो पेस्ट बनाया था, मतलब वो पेस्ट हमारा किसके हेल्प के लिए था दोस्तों, वो सिर्फ हमारा ट्रेसिंग करने के हेल्प में था। प्रिंट लेने का, उस प्रिंट के हेल्प में, उस प्रिंट के प्रोसेस में उसका कोई उपयोग नहीं है, वो ट्रेसिंग के लिए था, ये आप ध्यान रखिएगा। तो हम फिर क्या करेंगे, हमने ब्यूरिन से उसको ड्राइंग करा, उसके बाद हमने उस पूरे सतह को फिर से कपड़े से या जिससे भी जिससे भी पूरे अच्छे से साफ़ कर दिया। अब हम लेकिन आ, हम देखेंगे तो एनग्रेव्ड लाइंस जो है वो हमको बहुत अच्छे से दिखेगी, है ना। फिर क्या करेंगे हम, फिर हम रोलर की सहायता से पूरी प्लेट पे इंक लगा देंगे, है ना। अंतः सतह में भी चली जाएगी, जहाँ पे वो लाइन एनग्रेव्ड की हुई है वहाँ भी वो पूरी इंक जाएगी, और ऊपर की सतह में भी हम पूरी तरीके से रोलर की मदद से अच्छे से इंक लगा देंगे। फिर क्या करेंगे, आ, फिर हम फिर से यही करेंगे, आ, हमने इंक लगा दी, इंक समतल सतह में भी चली गई, इंक ऊपर वाले सतह में भी चली गई, तो हम फिर उसको जिस भी वार्निश से या किसी से भी हम उसको ऊपर वाली चीज़ को फिर से उस प्लेट को बहुत अच्छे तरीके से साफ़ कर देंगे, ठीक है। तो क्या हुआ फिर उसके बाद हमने उसको साफ़ किया तो क्या हुआ, हमारी जो इंक थी वो एनग्रेव्ड ओनली सिर्फ लाइंस में रह गई और बाहर वाली चीज़ हमारी साफ़ है, ठीक है। तो एक तरह से जहाँ हमको जो जो हमको ड्राइंग करना था वो वाली चीज़ में इंक है और बाकी कहीं पे इंक नहीं है। फिर हम जो प्रिंट, जिस पेपर में हमको प्रिंट लेना है हम उसको भी ऐसे डायरेक्ट नहीं रखते, हम उसको भी हल्का सा थोड़ा सा गीला करते हैं, है ना, हल्का सा गीला करते हैं। क्यों गीला करना है, क्योंकि हमको ये चाहिए कि वो पेपर है वो उस एनग्रेव्ड उस एनग्रेव्ड लाइंस के अंदर जाके प्रिंट ले सके, तो इसलिए हम उस पेपर को भी हल्का सा वेट करेंगे। फिर प्लेट को प्रेस के रोलर के बीच में रखते हैं। लेकिन एक चीज़ है, इसमें प्रोसेस होता है। देखिए आपको फ़ोटो में आप देख पा रहे होंगे आ, क्या होता है दोस्तों इसमें, तो सॉरी, इस तरह से हम रोलर के माध्यम से प्रेस लेते हैं, वो आ, इनकी प्रिंट लेंगे। लेकिन क्या करेंगे इसमें देखिए, तो इसमें हम लोग सबसे पहले ये, ये एक जो है प्रेस का जो भी बोर्ड है वो दिख रहा है आपको। अब हम इसमें ये दो रोलर हैं ऊपर के, है ना, हम इसके अंदर आप बोलोगे कि क्या प्लेट के ऊपर डायरेक्ट पेपर रख के, नहीं, हम ऐसा एक इंक प्लेट हमने नीचे रख दी, ये दिख रही है आपको, है ना, उसके ऊपर फिर हम लोग पेपर रखेंगे और पेपर के ऊपर हम ये जो ब्लैंकेट्स लिखा हुआ है, ब्लैंकेट्स मतलब कुछ भी आप मोटा गत्ता वगैरह दो तीन पेपर की प्लेट्स रखें ऊपर, मतलब हमको डायरेक्ट वो नहीं रखना क्योंकि पेपर गीला है नहीं तो वो फट जाएगा, उसको हम एक ब्लैंकेट से कवर करेंगे और फिर हम उसके ऊपर जो है रोलर्स चला देंगे, है ना। फिर प्लेट को प्रेस के रोलर के बीच रखते हुए सारे कागज़ के साथ, उन कागज़ के साथ वो गीला कागज़ जिसमें हमको प्रिंट लेना है वो भी हम रख देंगे। फिर क्या करेंगे, after getting out of the press, जो हम मतलब प्रेस के बाद बाहर निकालेंगे, वह कागज़ उकेरे हिस्से में चला जाएगा। अब हम उसको जब प्रेस करेंगे तो वो जो गीला वाला कागज़ है वो उकेरे हुए हिस्से में दिख रहा है आपको, जो इंक इंक प्लेट के ऊपर हमने जो गीला कागज़ रखा वो उकेरे हुए हिस्से में चला जाएगा और जो इंक, जो ड्राइंग थी, जिस चीज़ में इंक लगी हुई थी, वो इंक ऐसी की ऐसी कहाँ पे आ जाएगी, अपने पेपर पे आ जाएगी और हमारे पेपर में हमारा प्रिंट तैयार हो जाएगा। तो ये चीज़ जो थी ये हमारी प्रोसेस थी लाइन एनग्रेविंग की। अब देखें, मैक्सिको में अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट ने की गई प्रागैतिहासिक एजटेक कुल्हाड़ी को वास्तव में एक आधुनिक तांबे की प्लेट के रूप में उकेरा गया था, जो जॉन फ्लैक्समैन द्वारा एक डिज़ाइन को व्यक्त कर सकता है। कुछ लाइन एनग्रेविंग से रिलेटेड मिला था। इंटैग्लियो में मार्केटानियो रफेल द्वारा प्रशिक्षित उत्कीर्णक पहले जर्मन लकड़ी के कटोरों को लाइन उत्कीर्ण में कॉपी करके अभ्यास करते थे। ठीक है, जर्मनी में प्रारंभिक धातु उत्कीर्णन की विशेषताओं में मार्टिन शोकाउगर और एल्बर्ट ड्यूरर, जो मैं आपको इंटैग्लियो में भी बता दिया, आ, मतलब उसके इंट्रोडक्शन में बताया था, शिकाउगर ने एक एकत्रीकृत तत्व के रूप में रूपरेखा और छाया का प्रयोग किया और छायांकन आमतौर पर घुमावदार लाइनों में है। ठीक है, तो ये चीज़ जो है इनने इस तरह से काम किया था। तो एक बार इसका इंट्रोडक्शन वो देखते हैं हम रिवीजन। सबसे पहले रेखांकन करेंगे, फिर हम उसको उत्कीर्णन करेंगे। रेखांकन हम पेस्ट लगा के उसकी मदद से करेंगे, फिर हम उसमें इंक लगाएंगे और printing हम जो जैसे प्रोसेस बताया उससे हम उसको प्रिंट ले लेंगे। तो ये इतनी सी काम थी, बहुत ईजी ये लाइन engraving था। अब नक्काशी Etching जो किसको कहते हैं अम्लांकन, वो क्या अंतर है, तो उसमें अम्लांकन होता है, उसमें एसिडिफिकेशन होता है, उसमें एसिड का यूज़ होता है, इसलिए ये Etching होता है। तो नक्काशी पारंपरिक रूप से मजबूत एसिड या मॉडरेट के रूप के उपयोग की प्रक्रिया है। किसी धातु की सतह में असुरक्षित भागों में कटौती करने के लिए धातु में इंटैग्लियो में एक डिज़ाइन बनाने के लिए। ठीक है, प्रिंट मेकिंग की एक विधि के रूप में है ये। यह उत्कीर्णन के साथ साथ पुराने मास्टर प्रिंट के लिए सबसे महत्वपूर्ण तकनीक है और आज व्यापक उपयोग में बनी हुई है। ठीक है, कंटिन्यूस इसका यूज़ बना हुआ है। तो ये जो चीज़ थी ये हमारी नक्काशी थी। देखिए एक ये जनरल डेफिनेशन है, लेकिन समझ तो प्रोसेस से ही आता है, इसलिए हम फटाफट आगे प्रोसेस पे बढ़ते हैं। तो सेम चीज़ करनी है, वही आपको उसी तरह की अपनी प्लेट लेनी है, तैयार करनी है, उसको साफ़ करना है, उसके एडजस्ट को सही करना है, है ना। फिर आप चाहें तो उसको पेस्ट लगाएँ, चाहे तो नहीं भी लगाएँ। मीन्स ये हमारी एक ड्राइंग की प्रोसेस है कि हमको उसमें ड्राइंग करनी है, इसलिए मैंने ये सेम उसको इसी तरह से ड्राइंग करना है जो हमने लाइन engraving में देखा है ना। आप चाहें तो डायरेक्ट भी ड्राइंग कर सकते हैं प्लेट पर, और चाहे तो इस प्रकार से यूज़ कर, ये जो अपना सॉरी ये पेस्ट यूज़ करके वैसे भी हम ड्राइंग यूज़ कर सकते हैं। तो हमने इतना काम कर लिया। उसके बाद हम क्या करते हैं, हम उस प्लेट के चारों के कोनों में जो उसके कॉर्नर है और पीछे के हिस्से में स्टेप आउट वार्निश लगा देंगे। ठीक है, स्टेप आउट वार्निश उस चीज़ में यूज़ होता है दोस्तों कि अगर हम एसिड में जाएं, एसिड में उसको डालेंगे तो वहाँ पे उसका एसिड का इफ़ेक्ट नहीं होगा, तो हम उसमें स्टेप आउट वार्निश हम लगा दिया। फिर हम क्या करेंगे, एक चीनी मिट्टी और कांच के बने हुए पात्र को लेंगे। ये दिख रहा है आपको नीचे पात्र, इस तरह का बड़ा पात्र लेंगे, उसमें अम्ल भरेंगे, एसिड भरेंगे। वो एसिड क्या होता है तो फेरिक आयरन क्लोरेट और निट्रिक एसिड में से कुछ भी ले सकते हैं। मोस्टली लोग आयरन क्लोरेट प्रेफर करते हैं। निट्रिक एसिड क्यों प्रेफर नहीं करते हैं, आ, क्योंकि उसमें बुलबुले बबल्स उठ जाते हैं जब हम डालते हैं, तो अगर हम उसको हिलाते रहेंगे तो उसमें बबल्स नहीं उठेंगे, तो वो भी यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो ये एसिड हम ये यूज़ करते हैं। उसका हम रेशियो क्या होता है तो वन इस टू टू होता है। अगर वन परसेंट हम रेशियो वो ले रहे हैं तो उसका डबल पानी उसमें डाल के हम उसको वो चीज़ तैयार करेंगे। अगर हमें अपना जो क्या बोलते हैं हमारा प्रिंट है, हमारा काम है उसको ठोस रखना है, तो हम उसमें एसिड की मात्रा बढ़ा देंगे, सॉफ्ट रखना है तो एसिड की मात्रा कम कर देंगे। तो ये इस प्रकार से इसका मटेरियल ये बनाया जाता है। फिर क्या किया, फिर जो हमारी रेखांकन वाली प्लेट थी उसको हम उसी उसमें मिक्सचर में अम्ल में ऐसे डाल देंगे। अम्ल के प्रभाव से जो एसिड के क्या प्रभाव होगा कि जो हमारी ड्राइंग की भी रेखा थी, आप समझ रहे हैं लाइन जिसको हमने उकेरा था, यहाँ हमने ब्यूरिन से उकेरा नहीं था, यहाँ हमने सिर्फ अभी तक ड्राइंग ही किया है। तो अम्ल से क्या होगा, अम्ल से हम वो जो हमारी रेखा जिसमें हमने ड्राइंग कर रखी थी वो वाली रेखा और गहरी हो जाएगी। समझ रहे हैं आप, उसमें एक अंतल सतह, अंत मतलब अंदर का जो सरफेस है वो क्रिएट हो जाएगा और वो गहरी हो जाएगी। तो फिर उसे अम्ल से हम बाहर निकाल देंगे और ऊपर की सतह को तारपीन के तेल से साफ कर देंगे, है ना। ऊपर की सतह को हम तारपीन के तेल से साफ कर देंगे क्योंकि वो एसिड लगा हुआ है उसमें, तो वो हमने साफ कर दिया उसको, और अंदर हमारा वो जो है अच्छी सी सॉरी रेखाएं हैं वो अच्छी एनग्रेव्ड हो चुकी है। फिर क्या करेंगे हम, तो फिर हम उसको जो पेपर करना है हम उसको सेम प्रोसेस जो हमने पहले किया हम उसको वेट करेंगे। फिर हम उसे यही रोलर के बीच में रखेंगे बहुत सारे पेपर्स, ब्लैंकेट पेपर्स के साथ, और फिर हम बाहर निकालेंगे तो हमारे पास जो हमको चीज़, जो हमको ड्राइंग प्रिंट करनी होगी वो हमारे पास पेपर में प्रिंट होके आ जाएगा। तो ये बहुत आ, मतलब बहुत इजी सा था, कुछ नहीं इसमें एसिड का प्रयोग किया गया। Etching को सब बहुत हार्ड समझते हैं, दिमाग में बहुत ही ज़्यादा उसको ले लेते हैं, कह रहे हो तो हमको समझ ही नहीं आता, तो कुछ भी नहीं है, एक बहुत ही सिंपल है, उसमें बस हमको एसिड का उपयोग करना रहता है लाइन्स को गहरी करने के लिए, ठीक है। तो अब माना जाता है कि प्रिंट मेकिंग के लिए लागू की गई प्रक्रिया का आविष्कार जर्मनी के ऑग्सबर्ग के डैनियल होफर द्वारा किया गया था। होफर ने एचिंग्स को Etching से रूपांकनों के साथ सजाया था, ठीक है। फिर आता है 1515 में एल्बर्ट ड्यूरोर द्वारा सबसे पुराना डेटिंग है। हालांकि वे शिल्प को विकसित करने के बजाय छः नक्काशी के बाद उत्कीर्ण कर लौट आए थे, ठीक है। उन्होंने छः engraving करी और उसके बाद वो लौट गए, लौट गए थे, ठीक है। उसके बाद आता है रैम्ब्रट, जियोवानो वेनेडेटो कैस्टिग्लियोन और अन्य मास्टर्स के साथ सत्रहवीं शताब्दी में Etching का युग था। आठवीं शताब्दी में भी पेरनिसो, टाइपोलो और डैनियल चोडोवेकरी कम संख्या में बेहतरीन कलाकार थे। तो इन सब में ये काम थे। अब एक चित्रा क्लब का एक प्रमुख सदस्य मुकुल चंद डे, हमारे इंडिया की बात है ये थे, उन्नीस उन्नीस सौ सोलह में जेम्स ब्लाइंग्स क्लोनन से Etching की तकनीक सीखने के लिए अमेरिका गए थे और ये बाहर भारत कलाकार में सॉरी ये पहले भारतीय कलाकार थे जो ग्राफिक कला सीखने के लिए विदेश गए थे। कौन? मुकुल चंद डे। हम वैसे आर्टिस्ट के बारे में अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे, मतलब उसके बाद, तो अभी लेकिन हम एक जनरल था तो मैंने बता दिया। तो Etching में क्या था दोस्तों, एक बार फटाफट रिवाइज कर लेते हैं। हमने रेखांकन किया, रेखांकन जिस तरह से करना है हम करें। उसके बाद हम लोग को स्टेप आउट वार्निश लगाना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। क्यों ज़रूरी है? क्योंकि यहाँ ताकि सब में एसिड का प्रभाव नहीं पड़े। तो ये हमने क्या किया, रेखांकन किया, हमने स्टेप आउट वार्निश लगाया, फिर हमने क्या किया, उसको एसिड में डाला, अम्लांकन किया, फिर निकाल के साफ़ किया, इंक लगाई और फिर उसके बाद हमने उसकी प्रिंट ले डाली। तो ये क्या था, ये हमारा ओवरऑल Etching का पूरा प्रोसेस था, ठीक है। अब हम समझते हैं कि Aquatint क्या है, है ना। Aquatint क्या है, तो ये एक प्रकार की नक्काशी ही है जो रेखा के बजाय तान के क्षेत्रों का उत्पादन करती है। अब समझिए आप, इसमें हम थोड़ा सा जो वुडकट और वुड engraving में शायद अंतर था, आप याद करें, है ना, रिलीफ में क्या था कि उसमें हम लाइंस के फॉर्म में करते हैं, लेकिन अगर हमें गहराई और हमें टोन्स बताना है तो हमको फिर एनग्रेव करने की ज़रूरत पड़ती है, जहाँ कम engraving, डार्क engraving वो हम करते हैं, ठीक है। तो यही चीज़ है, Aquatint में टोन्स में काम करना है तो वो इजी पड़ जाता है।
इस कारण से इसे ज़्यादातर नक्काशी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। रूपरेखा देने के लिए इसका उपयोग रंग में प्रिंट करने के लिए भी होता है, मीन्स कलरफुल प्रिंट करना है तो भी होता है। इसमें कैसे कलरफुल करेंगे तो अलग अलग कलर्स की प्लेट्स यूज़ करके करते हैं, ठीक है। इसमें राल और अम्ल का उपयोग होता है। राल मतलब रेसिन और अम्ल मतलब एसिड, इसका उपयोग करते हैं। इस प्रक्रिया में गहरे से हल्के में हम जाते हैं, गहरे से हल्के में हम काम करते हैं। तो देखिए सबसे पहले इसका भी प्रोसेस ही समझते हैं। तो इसमें एक रेसिन बॉक्स का यूज़ होता है। सर्वप्रथम हम उसको प्लेट को प्रिपेयर कर लेंगे वही साफ़ करके, जिसके लिए लकड़ी के बॉक्स की मदद से पहले हमने साफ़ करा, उसके बाद हम क्या करेंगे, ये एक इस तरह का बॉक्स होता है दोस्तों, है ना। अब आपको इसको समझने की थोड़ी सी ज़रूरत है। तो ये एक बॉक्स है, ये पूरा बॉक्स आपको दिख रहा है, है ना। इसमें क्या होता है, ये इधर से जाली होती है और ऊपर रेसिन होता है और नीचे जो है ये वाले हिस्से में हम प्लेट रख देते हैं। हमने इसमें प्लेट रखी जो हमारी मेटल की है। फिर हम यहाँ पे ये देख रहे हैं, ये ऐसा एक रोलर जैसी चीज़ है, ये होती है। हम इसको हिलाते हैं, हम इसको जैसे हिलाते हैं ना तो ऊपर से रेसिन छनना चालू होती है, छानना चालू होती है और वो हमारे प्लेट में पूरी तरीके से इस प्रकार से हो जाती है, ठीक है। तो ये हमारे प्लेट में रेसिन पाउडर जो है वो आ जाता है। फिर क्या रेसिन का जो डस्ट होता है, फिर प्लेट को हम गर्म कर लेते हैं। हम थोड़ा सा ही गर्म करेंगे, ज़्यादा नहीं करेंगे। क्यों? ताकि जो रेसिन है वो एकदम स्टेबल हो जाए, मीन्स एक आ, सीधे फॉर्म में हो जाए, फ्लैट हो जाए, मतलब सरफेस पे हो जाए, है ना, ऊपर नीचे कम ज़्यादा नहीं हो, एक रेसिन का एक लेयर तैयार हो जाए। इसके लिए हम उसको हल्का सा गर्म करेंगे, ज़्यादा नहीं करेंगे। तो हमने उसको रेसिन को इस प्रकार से कर लिया। अब हम आगे देखते हैं हमको क्या करना है। तो हम फिर उस प्लेट में क्या करेंगे, फिर नक्काशी उस प्लेट में करेंगे, मतलब उसके बाद हम उस पर, जैसे हम उसमें फिर सॉरी रेसिन हो गया, फिर हम उसको कार्व करेंगे, उसमें मतलब ड्राइंग करके वो करेंगे। फिर हम क्या करेंगे उसको, तो हम उसमें वार्निश फिर से लगा देंगे, स्टेप ऑफ वार्निश वगैरह जो लगाया था, और हम उसको फिर से एसिड में डालेंगे। तो एसिड में डाल के फिर क्या होगा दोस्तों, उसे निकाल, उसकी लाइंस गहरी हो जाएगी, फिर हम उसे निकाल लेंगे और प्लेट को साफ़ कर देंगे। फिर जिस जगह पर राल और वार्निश लगा था, ध्यान से सुनिएगा, जिस जगह पर रेसिन और वार्निश लगा था वह अम्ल के प्रभाव नहीं जाएगा, मतलब वहाँ पे लाइन गहरी नहीं होगी। और जहाँ नक्काशी कर दिया था वहाँ पे ये चीज़ हट गई थी, तो वहाँ पे अम्ल का प्रभाव हो जाएगा और लाइन को लाइन गहरी हो जाएगी। फिर हम उसको, फिर हम सेम प्रोसेस करेंगे। ये हमने प्लेट तैयार हो गई हमारी, हमको फिर जो कागज़ उसमें इंक लगा देंगे और फिर यहाँ पे जो हमको जिस कागज़ में प्रिंट लेना है उसको हम लेयर्स ऑफ पेपर्स में रख के और हम उसको प्रिंट सेम प्रोसेस में ले लेंगे। देखिए printing का प्रोसेस सेम है, लेकिन उसको मैं उभार इसलिए बार बार मैंने रिपीट कर रही हूँ ताकि आप लोग साथ साथ स्क्रीन पे देख के पढ़ते भी जाएं और आपको रिवीजन हो जाए, ठीक है। तो Aquatint में क्या था, उसमें सब काम रेसिन प्लेट का है। रेसिन प्लेट तैयार करेंगे, उसकी पहले प्लेट में लगाएंगे, फिर हम उसकी रेखांकन करेंगे, फिर हम उसको Etching में डालेंगे, इंक लेंगे और आ, एट द एंड हम उसकी प्रिंट ले लेंगे। तो ये जो प्रोसेस था उसका मेन खेल पूरा रेसिन प्लेट में था, ठीक है। बाकी चीज़ें ऑलमोस्ट Etching जैसी ही है इसमें। अब देखते हैं क्या है। तो नक्काशी के लिए तान वाला प्रभाव जोड़ने के उद्देश्य से कई शुरुआती प्रयोगों में 1650 के आसपास एम्स्टर्डम में चित्रकार और print maker John van de Velde द्वारा एक राल का प्रयोग उपयोग शामिल था, ठीक है। Goya Aquatint, Francisco de Goya जो हैं वो Aquatint का उपयोग करने वाले सबसे महान प्रिंट मेकर निर्माता थे। क्वेश्चन आता है कि उन्होंने किस का, किस टेक्निक में काम किया है, तो Aquatint में उन्होंने बहुत सुंदर काम किया है। Probably learn of the technique through Giovanni David, उनने जियोवनी डेविड से अपने ये टेक्निक के बारे में जानते हैं। इसका इस्तेमाल करने वाले वह महत्वपूर्ण इटालवी इटालियन थे। डेविड हॉकनी, वो अपने डेविड हॉकनी जो है 1960 के दशक में लॉस एंजल्स की जीवन शैली के कई चित्र के लिए जाने जाते हैं। अपने ब्लू द ब्लू गिटार श्रृंखलाओं, उन्होंने पूरी एक सीरीज तैयार की थी, उसमें रंग के साथ कई जलीय जंतुओं और नक्काशी का प्रयोग उनने उसमें भी किया था। तो ये चीज़ थी हमारी Aquatint. अब Mezotint क्या है, Mezotint में क्या अंतर है, तो देखें क्या है। यह पहली तान वाला विधि का उपयोग किया जाता था लाइन या डॉट आधारित तकनीक का उपयोग किए बिना, ठीक है। आधे तान का मतलब हम लाइंस करते थे, जो उस उस लाइंस ड्राइंग कर रहे हैं उसका उपयोग किए बिना भी हम प्रिंट ले सकते हैं। वो कैसे कर सकते हैं देखते हैं। के लिए सॉरी आधे तान का उत्पादन करने के लिए सक्षम करना। यह हजारों छोटे छोटे डॉट्स के साथ धातुओं की प्लेट को खुरदुरा करके तनक हासिल करता है। यह विधि है जब हमें प्रिंट के में कालेपन ज़्यादा लाना होता है तब उपयोग में करते हैं। प्रक्रिया में हम हल्के से गहरे व गहरे से हल्के, वो डिपेंड करता है, उसमें हम जा सकते हैं। तो दोस्तों ये है थोड़ा सा हमको जो ब्लैकनेस प्रिंट में हमें जब डार्कनेस ज़्यादा चाहिए, आप पेंटिंग में भी देखें तो वो उसको यूज़ करने के लिए हम ये काम ये उपयोग में रहते हैं। दूसरी चीज़ हम इसमें क्या करते हैं, छोटे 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 डॉट्स से हम पूरा अपना काम तैयार करते हैं, है ना। उसमें हम अब वो ज़रूरी नहीं कि हम उसको रेखी ही करें, हम उसको टोन्स में तैयार कर सकते हैं। तान में जहाँ हमें ज़्यादा करना है वहाँ ज़्यादा डार्कनेस चाहिए, वहाँ हम थोड़ा ज़्यादा तरीके से डॉट्स लगाएंगे, कम चाहिए वहाँ कम करके, ऐसे करके हम जो मेजोटिन्स का प्रोसेस करते हैं। तो प्रोसेस से हम इसको समझते हैं, टेंशन मत लीजिए।
सर्वप्रथम हमने वही प्लेट को तैयार कर लिया अपना, उसको ड्राइंग कर लिया। Drawing can be with any technique, simple पुराना जैसा ही है। अब अब इसमें क्या है, जो खेल है, जो Aquatint में रेजिन का था, Etching में हमारा जो एसिड Aquatint में भी है, खैर वो तो लाइन engraving में ब्यूरीन का था, तो वही काम इसमें का इसमें का है, इसमें रॉकर और रोलेट का है, है ना। इस प्रकार से ये एक वो होता है, इंस्ट्रूमेंट है। मैं बताऊं आपको, सॉरी ये पेन ले लेते हैं हम। हाँ, ये जो है रोलेट, कहाँ गया रोलेट, तो रोलेट एक इस तरह का दिख रहा है आपको, इस तरह का ये वो है इंस्ट्रूमेंट, ऐसा चौड़ा सा। इसमें क्या होता है, इसमें ये आगे छोटे छोटे डॉट लगे रहते हैं और ऐसी ऐसी लाइंस भी रहती हैं, है ना। इसको हम ये बनाने के उपयोग में लेके आते हैं, ये इस तरह से इसकी वो करते थे। ये ये रोलेट, सॉरी ये रॉकर है और ये रोलेट है। ये आ, ये भी इसमें भी ऐसी छोटी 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 लाइंस डॉट्स होते हैं जिससे हम उसको एनग्रेव करने में यूज़ होता है। तो ये दो टूल्स हैं। अब हम बताते हैं इसको हम यूज़ कैसे करते हैं। हम क्या करते हैं, हम इनको प्लेट्स में इनकी मदद से हम लाइन्स को एनग्रेव कर देते हैं, ठीक है। फिर then with the help of roller, roller के उसमें हम जहाँ जहाँ एनग्रेव्ड वाली चीज़ रहती है वहाँ उन पर इंक लगाते हैं, कलर लगाते हैं। और कलर लेकिन कहाँ जाता है, वो इनर सरफेस पे ही जाता है, ऊपर सरफेस को हम फिर साफ़ कर देते हैं। आ, फिर क्या होता है, हमने उसको साफ़ कर दिया। अब देखते हैं क्या करते हैं। तो फिर जो हमको जो पेपर चाहिए हम उसको अलग से गीला करेंगे थोड़ा, फिर हम मतलब उसको हल्का वेट करके फिर हम उसको प्लेट्स में रख के और प्रिंट ले लेंगे। तो ये जो चीज़ थी Mezotint की थी। अंतर क्या था दोस्तों, तो अंतर सिर्फ इंस्ट्रूमेंट का था और दूसरी चीज़ कि यहाँ पे हमें एसिड का उपयोग नहीं करते हैं। Aquatint में हम एसिड का यूज़ करते हैं, Mezotint में हम एसिड का उपयोग नहीं करते हैं। तो ये जो प्रोसेस थी हमारी Mezotint है, पहले रेखांकन, फिर हम जो एनग्रेव करते हैं लेकिन काय से, इन टूल्स से करते हैं, फिर हम उसमें इंक करते हैं और फिर एट एंड हम उसका प्रिंट ले लेते हैं। तो ये थी हमारी Mezotint. Mezotint प्रिंट मेकिंग विधि का आविष्कार जर्मन शौकिया कलाकार लुडविन वॉन सीजेन ने किया था, सीजेन ने किया था, ठीक है। अब रोलेट, जो रोलेट वाला जो टूल था उसको सबसे पहले किसने यूज़ किया था दोस्तों, तो उसको सबसे पहले एब्राहम ब्लास्ट सॉरी एब्राहम ब्लास्टेल ने किया था। और फिर Mezotint को अक्सर अन्य intaglio टेक्निक के साथ जोड़ा जाता है, मतलब हम लाइन engraving के साथ भी जोड़ सकते हैं इसको, Etching के साथ भी जोड़ के काम आर्टिस्ट करते हैं। रॉबर्ट किपनिस और पीटर इल्स्टेड दो उल्लेखनीय बीसवीं सदी के तकनीक के प्रतिपादक हैं। एम सी एचर ने भी आठ Mezotint तैयार किए हैं।
अब Drypoint आते हैं। Drypoint क्या है? तो Drypoint intaglio परिवार की एक प्रिंट मेकिंग टेक्निक है जिसमें एक छवि को तेज धातु या हीरे के बिंदु के हाई पॉइंट सुई के साथ एक प्लेट में उकेरा जाता है। इसमें भी टूल्स का ही हेरफेर है। हम इस सुई की मदद से, स्क्राइबर बोलते हैं जिसको, उसकी मदद से हम उसको उकेरते हैं। सिद्धांत रूप में विधि व्यवहारिक रूप से उत्कीर्णन के समान है, अंतर औजारों के उपयोग में है और कि ढांचा के साथ उठे हुए कुंड को उकेरा नहीं गया है, उत्कीर्ण के रूप में दूर दर्ज की गई है। अब ये भी प्रोसेस, हमने प्लेट तैयार किया सबसे पहले, है ना, जो भी होगा उसको हमने आमतौर पे यूज़ किया, फिर हमने उस पर ड्राइंग करी, फिर हम जो है क्या आता है मेन चीज़, स्क्राइबर। ये स्क्राइबर है, इस स्क्राइबर सॉरी ये स्क्राइबर है, इस स्क्राइबर के यूज़ से, इस स्क्राइबर के यूज़ से हम जो है तेज़ धातु या हीरे का ये हाई पॉइंट सुई होती है, इसके यूज़ से हम उस पर उकेरन रेखांकन कर लेंगे। फिर हम रोलर की सहायता से इंक लगाएंगे, इंक अंदर वाले सतह पे भी जाएगी, ऊपर भी, ऊपर वाले सतह को हम साफ कर देंगे और अंदर वाले सतह को सेम प्रोसेस से वापस प्रिंट ले लेंगे। तो मैं समझती हूँ कि इससे आपको intaglio प्रिंट क्लियर हो रहा है। फिर क्या है, सिद्धांत रूप से विधि व्यवहारिक रूप से उत्कीर्णन के समान ही है, अंतर उपकरण के उपयोग में है नक्काशी की तरह, ठीक है। Drypoint उत्कीर्ण की तुलना में मास्टर करना आसान हैंड ड्राइंग से प्रशिक्षित एक कलाकार के लिए, क्योंकि सुई का उपयोग उसके तकनीक उकेरक के ब्यूरिन की तुलना में एक पेंसिल का उपयोग करने के करीब होता है। ब्यूरिन से हम शायद पेंसिल का फॉर्म में यूज़ नहीं कर सकते, लेकिन अगर कोई अच्छे आर्टिस्ट होते हैं तो वो डायरेक्ट जो है Drypoint स्क्राइबर से भी पूरा अपना रेखांकन का काम करके और अपनी प्रिंट ले लेते हैं, उनको पेंसिल की आवश्यकता नहीं होती है। इस तकनीक का आविष्कार पंद्रहवीं शताब्दी के एक जर्मन कलाकार हाउसबुक मास्टर द्वारा किया गया था। पुराने मास्टर प्रिंट एल्बर्ट ड्यूरर के सबसे प्रसिद्ध कलाकारों में से तकनीक को छोड़ने से, मतलब जो उनने अपने तकनीक छोड़ी थी उसने फिर तीन Drypoint में भी काम किया था ड्यूरर ने। रेम्ब्रांट ने इसका अवसर अक्सर उपयोग किया है, लेकिन आमतौर पर वो engraving और Etching ही काम करते थे, लेकिन ये भी करा है, है ना। आ, लेकिन कुछ आया तो मोस्ट प्रेफरेंस हम उनकी Etching और engraving पे ही देंगे रेम्ब्रांट की, ठीक है। अब Drypoint आता है तो Drypoint में क्या करना है, इसमें काम है स्क्राइबर का, है ना। तो रेखांकन किया, रेखांकन किया, फिर स्क्राइबर आया, इंक लगाई और प्रिंट ले लिया। तो ये पॉइंट था Drypoint का। अब हम आ जाते हैं कि ये क्या चीज़ है भाई। अब ये नई चीज़ बोलेंगे आप, ये क्या है भाई Grevure printing. तो ये भी कुछ चीज़ें आती है, एक डेफिनेशन है, मैं आपको समझाने की कोशिश करती हूँ। यह intaglio का व्यावसायिक रूप है, ठीक है, एक बिजनेस फॉर्म में है। यह प्रक्रिया अक्षर मुद्रण जो लेटर प्रेस रिलीफ में था आपको याद हो तो उसी का ऑपोजिट इंटैग्लियो के लिए है। उसमें क्या है, छवि को सिलेंडर पर उकेरा जाता है क्योंकि यह एक रोटरी प्रिंटिंग प्रेस का उपयोग करता है, एक रोटरी प्रिंटिंग प्रेस का उपयोग करता है। अब आप बोलेंगे कि यार printing के सिलेंडर पे कैसे छवि को कह देते हैं, तो वो ऐसा होता है, मैं आगे बताती हूँ आपको। ये पत्रिका, पोस्ट कार्ड और अन्य उत्पादन पैकेजिंग को व्यवसायी मुद्रण के लिए उपयोग, मतलब एक बल्क फॉर्म में जो काम होता है ना, उस फॉर्म में करने के लिए वो यूज़ में आता है। अब देखिए इसका काम किस तरह से होता है, कि क्या अंतर है बाकी में। तो जो ये सिलेंडर दिख रहे हैं आपको इम्प्रेशन रोल में, एक मिनट, ये दिख रहे हैं आपको सिलेंडर, हाँ, तो इसमें हम क्या करते हैं, ये एक इम्प्रेशन रोलर है, ये Grevure रोलर है। Grevure रोलर मतलब क्या है कि हमें जो डिटेल्स चाहिए, जो डिज़ाइन चाहिए, उसको हमने उस रोलर में ही एनग्रेव कर रखा है। आपको दिख रहा है ये अंदर की सतह जो है, तो ये Grevure रोलर है। फिर हम क्या करते हैं, ये जो Grevure रोलर है ये इंक की ट्रे से भरा रहता है। ये इन जनरल समझा रही हूँ इसलिए इतना डिटेल में नहीं, ये इंक की ट्रे से भरा रहता है। फिर हम इसको घुमाते हैं, ये घूमता है Grevure वाला सिलेंडर, ये घूमता है तो ये जो इंक यहाँ से है ये इसके अंदर, ये पूरी प्लेट पे इधर जाती है, दिख रही है आपको। अब क्या होता है, जो ये डॉक्टर ब्लेड है, एक डॉक्टर ब्लेड होता है, वो उसको रोकता है। हम्म, वो क्या काम करता है, जो हम वो कपड़े की, कपड़े से और इनसे करते थे ना, वो ये काम डॉक्टर ब्लेड कर देता है कि ऊपर वाले सतह से इंक पोंछ देता है और अंदर वाले सतह में इंक रहती है। ये जैसे ही यहाँ से निकल, अब अब क्या है, सिर्फ अंदर वाले सतह में है और ये पेपर आ रहा है यहाँ से ब्लू वाला, और पेपर में हमारा जो अंदर वाली चीज़ है वो उसकी इंक लग रही है। तो एक तरह से जो काम हम बहुत ही छोटे-छोटे प्लेट के माध्यम में करते थे, इसको एक व्यावसायिक फॉर्म में कर दिया, एक बड़ा सा रोलिंग प्रेस में यूज़ कर लिया। प्रोसेस सेम ही है, अंदर पूरे उस सतह में इंक लग रही है, इंक को के ऊपर सतह को हम पोंछ रहे हैं, अंदर वाले सतह में जो इंक लगी हुई है वो हमारे पेपर में छप रही है। तो ये प्रोसेस ही है, लेकिन इसका ये व्यावसायिक रूप है, इसी को Grevure printing कहते हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो आ, कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताइएगा। समतल सतह प्राणी प्रणाली अब हम देखने वाले हैं, प्लानोग्राफी मेथड वो भी, और एक शायद विस्कोसिटी यहाँ इसमें रह गया है, आ, वो भी मैं बताऊंगी आपको, आ, तो वो हम अगले उसमें ही ले लेंगे। तो प्लानोग्राफी मेथड अब हम देखेंगे। वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा दोस्तों। Thank you so much. पढ़ते रहिए और खुश रहिए। Thank you.